सेल्स के लिए आपका सबसे पहला कदम है अगर आपका बिजनेस ब्रो नहीं कर रहा है तो आपका सबसे पहला ध्यान जाना चाहिए कि क्या आपने अपने बिजनेस की रणनीती को ठीक से डिसाइड किया है हर इंसान की कुछ कलपनाएं होती हैं, कुछ उमीदें होती हैं, कुछ अकांख्षाएं होती हैं, एस्पिरेशन होती हैं उसके लिए वो व्यापार शुरू करता है, बिजनेस शुरू करता है या बिजनेस चलते हुए में जोइन करता है If business is not in growth, if business is declining, if business is flat, first of all you are responsive जब तक आप आपकी उंगली को अपनी तरफ नहीं लाओगे, आपका business growth अगर हो गया तो इतफाक से होगा आपकी वज़े से नहीं होगा, पहला सुत्रिय है कि आप जानना शुरू करें कि आपको क्या नहीं आता है और यह पहचान है कि मेरे को नहीं आता है, अगर आप पहले यह शुरू करेंगे कि मेरे को नहीं आता है, तो सीखने की कोशिच कहीं करेंगे जब तक आप इस ब्रांती में रहेगे कि मुझे सब आता है मेरे को सीखने की कहा ज़रता है में 20 साल से करना हूँ 20 साल से काम कर रहा हूँ मेरी तीसरी बीडी कर रही है आप को हेरान ही होगी इंडिया में चौथी बीडी में विजनेस करीब गरीब 4% रहते हैं 96% बंद हो जा तो जो कस्टमर मेरे साथ 1-2 लाग का बिजनेस करने की सोचता था तो हमें पता चला कि हम जो एक मतलब एक्स एमोंट का बिजनेस देख रहे हैं उससे तो हम 10x कर सकते हैं सेल्स को ब्रोट करने के लिए आपका टच जब तक आपके कॉंपेटिटिटर मार्केट और इनके सा कुशलता का एक ही सूतर है कि बार बार की ये आपको बिजनेस में भी इस तरह की कुशलता डिवलप करने पड़ेगी सेल्स के बारे में कम्यूनिकेशन के बारे में और अगर आप बिजनेस बड़ा करना तरह हो तो डेलिगेशन के बारे में अगर आप बिजनेस बड़ा कर प्रेक्टिस से होगा और प्रेक्टिस के लिए आपको कोई देखने वाला अगर मिल जाता है को आसान हो जाता है